हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? तो दोस्तों आज आप सबके लिए मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक लेके आ चुकी हूँ जो कि है Interval Estimation. दोस्तों ये टॉपिक मैंने आपके साथ लास्ट वीडियो में भी बोला था कि थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है और आपको ये टॉपिक पॉइंट एस्टिमेशन के साथ कंपैरिजन में कंफ्यूजन भी क्रिएट कर सकता है। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखिएगा ताकि आपका कोई भी इस टॉपिक से रिलेटेड या पॉइंट एस्टिमेशन से रिलेटेड कुछ भी डाउट ना रहे। आपको ये जाके टॉपिक क्लियर होगा कि एग्जैक्ट आपको इस टॉपिक में क्या बताया गया है। तो चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट बिना किसी डिले के। सबसे पहले जो हमारा आज का टॉपिक है Interval Estimation. तो आप लोग देख सकते हैं Interval Estimation क्या है। Interval Estimation एक स्टैटिकल मेथड है, स्टैटिक्स का एक मेथड है जो that goes beyond just guessing a single number. इसके अंदर क्या है, हम लोग एक सिंगल नंबर के बियॉन्ड जाके कुछ गेस करते हैं टू डिस्क्राइब अ पॉपुलेशन, जिसके हम लोग थ्रू पॉपुलेशन को डिस्क्राइब कर सकते हैं कि एक्चुअल में पॉपुलेशन क्या है। इसके अंदर हमें ये एक ना रेंज प्रोवाइड करता है। I hope आपको लास्ट वाली वीडियो याद होगी जिसमें हमने पॉइंट एस्टिमेशन के बारे में डिस्कशन की थी। वो हमें एक सिंगल वैल्यू बताता है point estimation, but interval estimation हमें एक रेंज बताता है जो कि जैसे कि 100 से लेके 150 के बीच की जो रेंज है वो हमें ये बताएगा कि एक रेंज है, आपको उसके बीच में लाई करना है, आपका उसी के बीच में सारा काम चलेगा। ठीक है, तो हमारा जो Interval Estimation है ये हमें एक रेंज प्रोवाइड करता है, interval of possible values of unknown parameters की हमें ये एक रेंज बताता है। ठीक है, अब ये क्या है, ये एक एस्टिमेशन है। This is like an estimating a range. हम लोग इसमें एक रेंज को एस्टिमेट कर रहे हैं ऑफ पॉसिबल वेट क्या हो सकता है उसका, जैसे कि यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, possible weights for a bag of apples rather than giving them just one specific weight. ठीक है, तो अब आप लोग यहाँ पे ये कह सकते हो कि हमें एक स्पेसिफिक वेट के बारे में एक अजम्पशंस बता रहा है कि उसमें क्या अजम्पशंस हो सकती है। ठीक है, हमें एस्टिमेट रेंज बता रहा है। Here are some की पॉइंट्स, यहाँ पे कुछ सम की पॉइंट्स है, जैसे कि पॉइंट एस्टिमेशन में थे कुछ की पॉइंट्स, तो वैसे ही यहाँ पे भी लिखे हुए हैं और आप लोग उसको बहुत आराम से एक्सप्लेन कर लोगे कि सिमिलर है उसके जैसे। तो ध्यान से सुनिएगा अगर आपको कन्फ्यूजन ना हो तो। सबसे पहला की पॉइंट क्या है कि इसके अंदर पैरामीटर और पॉपुलेशन के बारे में बताते हैं। उसमें हम क्या बताते थे, पॉपुल-, अ, पैरामीटर एंड स्टैटिक्स, इसमें पैरामीटर एंड पॉपुलेशन है। इसके अंदर भी हम स्टैटिक्स के बारे में बात करेंगे। स्टैटिक्स कब हम यूज़ करते हैं, we want to know things, जब हमें पॉपुलेशन के बारे में कोई भी चीज़ जाननी होती है, जैसे कि उसकी एवरेज हाइट कितनी है कंट्री के, सिटी के लोगों की, ठीक है, और कंट्री में और कंट्री में कितने कैंडिडेट्स हैं जो कि सपोर्टिंग हैं, वोट करते हैं, तो इसके बारे में हमें स्टैटिक्स के थ्रू पता चलता है, जो हमने लास्ट वीडियो में भी देखा था। सो ये पॉपुलेशन का जो भी करेक्टरिस्टिक्स है ना, इसको हम लोग क्या बोलते हैं कि ये हमारे पैरामीटर्स हैं।
ठीक है। तो अब सेकंड पॉइंट क्या है, point estimation versus interval estimation का डिफरेंस। जो हमने लास्ट वीडियो में पॉइंट किया था ना, पॉइंट एस्टिमेशन और ये वाला पॉइंट इंटरवल, इनका डिफरेंस आपको पता होना चाहिए ताकि आप लोग इसको लिख पाओ। exam में हो सकता है आपको डिफ्रेंशिएट करने को ही बोल दें। तो पॉइंट एस्टिमेशन क्या है, पॉइंट एस्टिमेशन हमें एक सिंगल बेस्ट गेस प्रोवाइड करता है, यानी कि एग्जैक्ट वैल्यू बता देता है कि ये चीज़ आएगी, ठीक है। But like estimating the average height of the population, हमें इसने बता दी कि एवरेज हाइट कितनी है, पर interval estimation क्या करता है, ये हमें एक रेंज देता है, giving a range of the values, कि ये पैरामीटर्स के बीच में हमारी वैल्यू लाई कर सकती है। तो हमें जो वो रेंज है ना उसके थ्रू पता चल जाएगा कि हमारी वैल्यू, और रेंज वाले में करेक्शन होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं अगर हम लोग एग्जैक्ट वैल्यू बता देते हैं किसी चीज़ की। हमने एग्जैक्ट वैल्यू बता दी, बट हो सकता है वो बहुत सारे लोगों से मैच ना करे, बहुत सारे लोग क्या, बहुत कम लोगों की मैच करेगी, और मतलब मोस्टली लोगों की एक पॉइंट ऊपर एक पॉइंट नीचे, एक पॉइंट ऊपर एक पॉइंट नीचे ऐसे होगी, ठीक है। तो हमें ये ध्यान देना है कि interval estimation को लोग ज़्यादा प्रेफर करेंगे इसकी वजह से। अब इसमें भी सेम पॉइंट है कॉन्फिडेंस इंटरवल के, ठीक है। तो कॉन्फिडेंस इंटरवल्स कैसे आएगा, क्योंकि हमें, हमें भी यहाँ पे भी पता है कि यहाँ पे भी अनसर्टेनिटी के चांसेस हैं, ज़रूरी तो नहीं है करेक्ट होगा। When we create an interval estimation we often use confidence intervals, तो हम लोग कॉन्फिडेंस इंटरवल्स का यूज़ करेंगे। कॉन्फिडेंस इंटरवल की जो रेंज है वैल्यूज़ की, जैसे कि लाइक हमें यहाँ पे बताया जाता है कि 150 से कॉन्फिडेंस इंटरवल होते क्या हैं, ये मैंने लास्ट वीडियो में भी बताया था। एक रेंज के बीच में जो हमें बताते हैं इन्फॉर्मेशन को, वो होते हैं कॉन्फिडेंस इंटरवल्स, ठीक है। तो ये कॉन्फिडेंस इंटरवल एक रेंज के वैल्यूज़ के बारे में बताते हैं, जैसे कि 150 सेंटीमीटर से 180 सेंटीमीटर के बीच में हमें ये रेंज बता रही हैं। And it comes with the confidence level, ये कॉन्फिडेंस लेवल के बारे में हमें बता रहे हैं। तो ये हमें पता चलता है कि इनका कॉन्फिडेंस लेवल हमें क्या बता रहा है। The confidence level tell us how confident we are, कि हम लोग कितने कॉन्फिडेंट है जो हमने पैरामीटर्स बताया है कि इसी के बीच में जो हमारी वैल्यू है वो लाई करेगी, parameter fall within the interval, तो उसके बारे में ये सारी इंफॉर्मेशन हमें बताते हैं। अब इसके बीच में भी आपको एक एग्जांपल दिख सकेगी, जैसे कि आप लोग सपोज कीजिए you want to estimate the average income of the household in the city. आपको एस्टिमेट लगाना है जो भी हमारे हाउस होल्ड हैं सिटी में, उनमें लोगों की एवरेज इनकम कितनी है। तो आप लोग रैंडमली यहाँ पे भी सर्वे करोगे हाउस होल्ड्स का और उनकी एवरेज इनकम फाइंड आउट करोगे, जो कि फिफ्टी थाउजेंड डॉलर तक हो सकती है, finding to be fifty thousand dollar. तो आप लोग इसमें interval estimation क्या लगाओगे, interval estimation आप बताओगे फिफ्टी थाउजेंड डॉलर है तो फोर्टी फाइव थाउजेंड डॉलर से लेके फिफ्टी फाइव थाउजेंड डॉलर के बीच में लाई करेगी। दिस इज़ अ रेंज कि फोर्टी फाइव से फिफ्टी फाइव के बीच में है लोगों की इनकम, ठीक है। तो आपको नाइन्टी फाइव परसेंट कॉन्फिडेंस आ जाएगा यहाँ पे कि हाँ मैंने करेक्ट इन्फॉर्मेशन दी है।
अब हमें Interval Estimation को यूज़ क्यों करना चाहिए, क्या बेनिफिट्स हैं इसके यूज़ के। Interval Estimation हमें एक मोर इंफॉर्मेटिव इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है और रियलिस्टिक पिक्चर बताता है जो भी अनसर्टेनिटी है, ठीक है। इट एक्नॉलेज दैट जो हमारा एस्टिमेशन है is not just a single number, ये एक नंबर नहीं है, एक रेंज है, तो इसमें पॉसिबिलिटी जो है इसके करेक्ट होने की बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। It help us to make inform decision, इसकी हेल्प से हम लोग इन्फॉर्म डिसीजंस भी ले सकते हैं एंड ड्रॉ कंक्लूजन, और पॉपुलेशन के बारे में हम लोग कंक्लूजन भी ड्रॉ कर सकते हैं। अब देखो इंटरप्रेटिंग Confidence इंटरवल इसमें भी है, वाइडर कॉन्फिडेंस इंटरवल जो है इसके अंदर हमें सजेस्ट करता है more uncertainty about the parameter की जो वैल्यू है इसमें अनसर्टेनिटी भी ज़्यादा है क्योंकि इसमें कॉन्फिडेंस भी ज़्यादा है। अब बताते हैं ना, जितना आप रिस्क ज़्यादा लोगे उतना प्रॉफिट ज़्यादा होगा, तो वैसे ही वाइडर कॉन्फिडेंस होगा तो अनसर्टेनिटी भी ज़्यादा होगी, लोगों का विश्वास उतना बढ़ेगा, लोगों को लगेगा कॉन्फिडेंस इनमें बहुत है, चलो इन्वेस्ट कर देते हैं, ठीक है। तो अब उसमें प्रॉब्लम भी कई बार आ जाती है, तो ये चीज़ ध्यान रखनी है। Higher confidence like ninety first five percent indicate higher level of confidence आ जाता है, तो इंटरवल भी जो इनका मतलब, अ, अगर कुछ भी अनसर्टेनिटी होती है तो वो भी बड़े लेवल पे जाके होगी, ठीक है। अब इसको समराइज़ किया है यहाँ पे, Interval Estimation क्या है, ये एक स्टैटिकल टेक्निक है जो हमें एक रेंज बताती है, जो भी अननोन पॉपुलेशन पैरामीटर्स हैं, ज-, हमें सिंगल पॉइंट नहीं बताती, rather than a single point हमें एक एस्टिमेट प्रॉपर करके बताती है कि क्या हो सकता है। This approach recognizes the inherent uncertainty in statistics and provide a more informative and practical way to describe our knowledge about the population. हमें प्रैक्टिकल वे बताती है कि हम लोग पॉपुलेशन को कैसे डिस्क्राइब कर सकते हैं ज़्यादा वैल्यू से। So confidence interval are commonly used in interval estimations to quant-, quantify this uncertainty and express it is a meaningful way. तो उसको मीनिंगफुल वे में एक्सप्रेस करते हैं। सो, दोस्तों बहुत ही बेसिक मैनर में मैंने आपको ये टॉपिक एक्सप्लेन किया है, काफ़ी इजी टॉपिक है। अगर आप लोग ये सोच रहे हो कि ये टॉपिक काफ़ी टफ है तो मैं आपको फिर से एक्सप्लेन कर रही हूँ कि बहुत ईजी है। हमने लास्ट वीडियो में जैसे पॉइंट एस्टिमेशन किया था, एग्जैक्ट उसके जैसा ही Interval Estimation है, आपको कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आएगी इस टॉपिक के अंदर। सो प्लीज़ वीडियो को अच्छे से देखिए, अगर कुछ भी डाउट है थोड़ा सा वीडियो को बैक करके दोबारा देख लीजिए ताकि आपको टॉपिक अच्छे से क्लियर हो जाए। सो दोस्तों मिलेंगे आपसे हम लोग अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।